हेलो क्रेंड वेलकम में निर्कांटिवाल आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज हम पढ़ेंगे जी टी पी एल जी टी पाल यह ओबीजी का एक टॉपिक है जो बहुत इंपोर्टेंट है पीछे की एक्जाम में इसमें से बहुत बार क्यूशन आए है ठीक है 20 से लेकि 30 परसेंट जो स्टुडेंट है अगर वो रह गए है उनको जी टी पाल समझ में नहीं है तो मैंने वीडियो उनी के लिए बनाया है आई होप यह वीडियो आपको पसंद आएगा क्योंकि यह इसमें से एक्जाम इसमें बहुत बार आया हुआ है और यह है कि इसमे आफके लिए बहुत important होने वाला है तो वीडियो को सुरू से लेकि अबर जरूर देखिए इसमें हम बात करते हैं gtパल м請 को देखिय इज देखिए इसमें दो इनसमेन्ट ऑफ रूसरेसमेंट और ऑप्सटेकटी सिघक विस्ट्री यह प्रीशरेसमेंट और ऑफ प्सटेक् ठीक है ग्रेविटा का मतलब क्या हूता है प्रैकनेंशी तो इसमें हम देखेंगे कि जो वूमेन है वो कितने बार प्रैकनेंट हो चुकी है अपनी पिछा की हिस्टरी में ठीक है next term birth term birth मतलब यहनि जो भी बेबी जो भी उसके पहले कोई delivery हुई है जो भी बेबी delivered हुआ है वो कितने टाइम पे delivered हुआ है यहनि 38 वीक के बाद के टाइम को क्या बोलते हैं term birth यहनि कोई भी बेबी अगर वो 38 या 38 वीक के बाद में जन्मा है तो वो क्या होगा term baby next P P मतलब pre term pre term मतलब 38 week से पहले 38 week से पहले जो भी बेबी जन्मे बाइब वह क्या होगा pre term लेकिन इसका भी एक time period होता है the liability से लेके 38 week viability का period कितना होता है será 28 28 tons webpage अisiert से लेक üzer08 वीक्षी पहले जनमें वे बच्चे को व्याzd जयर्श को तर्थ हैं sergeёт टिकर नीच्ट कीở एफ ऊबौर्ट संप अबॉर्टिन को अधर-व एदर्वाइड में हम क्या कहते हैैं Boss сказать तो इसमें जो भी बेब्ज हुघता How उसका टाइम पी डिरेट कितना होगा 20 वीक से पहले नेक्स्ट है एल फोर लीविंग चिल्डरेन यानि इस टाइम पे उस वूमन के कितने बेबी है वह लीविंग यानि अभी तक वह जी रहे हैं वह क्या होगा लीविंग चिल्डरेन इसी इसाब से हम उसके अब इस्ट्रिक है यह जीटी पाइल होता है ठीक है अब इसके हम निकलेंगे क्यूशन तो इसमें फैस्ट क्यूशन देखिए एप प्रेगनेट वूमन कम्स फॉर दे हर फैस्ट एंटी पार्टम वीजिट शी हैज एट टू इयर ओल्ड सन बॉर्न एट फॉर्टी वीक से फाइव इयर ओल 10 Wix Using GTPAL What Does the Nurse Document About The Client's Obstetric History ठीक है तो अपने को इसके ऑप्स्टेक्टिक हिस्ट्री है उसका पता करना है जीटी पाल की साहता से तो जीटी पाल में क्या देखते हैं ग्रेविडा टर्म प्रेटर्म अबॉर्ट्ट्रे और लिविंग शील्ड्रे ठीक है तो इसमें हम अपने को सबसे पहले देखने पड़ेगी ग्रेविडा कि वह कितनी बार प्रेगनेट हुई है तो इसमें जो वुमेन है वह पांस बार प्रेगनेट हुई है जी तो इसमें ग्रेविडा कितना होगा फाइव अब वह पांस बार कब हुई थी फैस्ट है जब उसको दो साल का एक चाज़तरा है سाथ साल के उसकी क्या है दो डोटर है यह उसकी तीसरी प्रेगनेंशी हो गई फोछ प्रेगनिंशी कब हू учforest टी दे रख़ा यह उस सांप सी अबी क्या हूई थी प्रेगनेट और पांच भी प्रेगनेट कब आया थी? अबी एते प्रेजंट टाइम इसमें मैंने पैस्ट लाइन ये लिखिये है ए प्रेगनेट वुमें गॉमेन कमस ठीक है तो वह इस टाइम भी का है? प्रेगनेट है तो प्रेगनेट कितने बार हुई वो? पांच बार बेबी जन्मी है इसमें फेस्ट देखिए टू इयर ओल्ड सन यह दो साल का बच्चा है इस टाइम पे वह भी चालीस वीक पे जन्मा था और जो पांस साल की एक डॉक्टर थी वह भी कब जन्मी थी 38 वीक ठीक है यह क्या है ट्रम बेबी अब बात करता हूं प्री ट्रम की प् इसमें कहां दे रहा है सेवन ये ओल्ड ट्वीन डॉक्टर एट थर्टीफाइव वीक ठीक है पैंटीस वीक पे क्या जन्मा थो इसको ट्वीन बेबी जो डॉक्टर थी वह थर्टीफाइव वीक पे तो यहां पर प्री ट्रम कितना हुआ एक और और नेक्स्ट हम अबोर्टन हुआ था तो एसमेर और ऑबोर्टन कितना है यह फॉऌर और यहा धायद हो गया झाल कि लिविइविग चाइडिक लिविग तिऑंग्र कितनी है लिविंग चिल्डेस लिविग छाड drive नंई उसके चार हूः और फेलार में वो गईड़ा है क्रीविग गईग में काउंट नहीं करेंगे और इसमें मैंने एक नौट करके एक बात बताईए जो ट्वीन प्रेगनेंशी होता है वह हमेशा एक ही प्रेगनेंशी में काउंट होता है चाहिए उसको बच्चे दो हो ठीक है लेकिन वह प्रेगनेंशी कितनी काउंट होगी एक जो ट्वीन देखिए saruti is experience next question देखिए saruti is experiencing her fourth pregnancy her first pregnancy ended in a spontaneous abortion at 8 weeks second life birth of one boy at 38 weeks and third life birth of a daughter at 34 weeks तो अपने इसका जीटीपाल निकालना है तो जीटीपाल निकालिए उसमें उसको इसमेड सो मेने एक हिंटी दे रखा है कि उसको प्रेगनेंसी कितनी है तो उसको प्रेगनेंसी है जी फॉर्ट प्रेगनेंसी उसको फॉर्थ तो इसमें जी जो ग्रेविडा है वो कितना है फॉर्थ इसमें फैस्ट लाइन देखिए एक्सप्रेइंसिंग है फॉर्थ प्रेगनेंसी कि मतलब तो वो इसमें fourth time पे क्या है pregnant है ठीक है अब इसमें देखेंगी term pregnancy heals tulfo raise तो term pregnancy उसका कितनी है क्योंसा रफा क्योद सब्सक्राइब चैट विक यह। उसका ठ्र Kellлы इन उसको कितनी यह इक और इसमें next देखिए, pre-tr kı humble यानि 38 weeks से पहले और 28 weeks के बाद यानि 28 weeks के बाद और 38 weeks से पहले उसको कितनी pregnancy है वो भी एक ही है जो कौन्सी है third life birth of a daughter at 34 weeks ठीक है यह 34 week वाली pregnancy किसमें आ गई preterm है क्योंकि यह 28 weeks से लेके और 38 weeks से पहले की है ठीक है यह कौन्सी है preterm pregnancy next देखिए a for abortion abortion उसको कितना हुआ abortion उसको एक ही हुआ है ठीक है इसमें कब हुआ था एट week पे जो उसके पहली pregnancy थी उसमें उसको abortion हुआ था एट week पे तो इसमें abortion कितना है वन तो इसमें पहले क्या हुआ है एक वन और next living children उसको तो लिवींग चील्डेन की उसको लिवींग चील्डेन कितनी है L2 यह होगा उसका GTPAL ठीक है अब इसी साब से आपको एक क्यूशन निकालना है मैं आपको एक क्यूशन देता हूँ उसका आप GTPAL निकालने के बाद में आप उसका क्यूशन क्या है एक प्रेगनेट वोमें कमस तो दे क्लिनिक फॉर विजिट इस इस थार्ड प्रेगनेंशी शी एड ट्वल वीक एंड और थर्टी वीक शी गेव बर्थ एसन वह इस त्री यह ओल नौ उजिग जीटी पाल शीटम दे नर्स वूट डूकुमेंट इस वोमें हिस्ट्री इसका मतलब क्या हुआ है उसको थर्ट प्रेगनेंशी है उसका जो और उसको एक मिस्केरिज भी हो चुका है कब बारावीक पे और अभी बतीस वीक पे उसने एक बेबी को जनम दिया था जो अब तीन साल का है तो इसमें आप क्या निकालेगे जीटी पाल निका अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब निकिया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हम ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे फिलाल के लिए इतना ही ओम नर्सिंग के साथ दूने के लिए आप सभी का धन्यवाद